कालिंदी विहार इलाके के तिलक विहार में क्षेत्रवासी सड़क, नाली, लाइट की समस्या से परेशान हैं। क्षेत्र में खरंजा न बनने से बरसात का पानी रास्ते में भर जाने के चलते क्षेत्र में मच्छरों का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। आने जाने वाले लोग ऊबड़ खाबड़ रास्ते की वजह से आए दिन गिरकर चोटिल होते रहते हैं। क्षेत्रीय लोगों द्वारा नगर निगम अधिकारियों और पार्षद से कई बार शिकायत की गई है, लेकिन जिम्मेदारों द्वारा अब तक कोई कार्यवाही नहीं की गई।
यमुना पार के कालिंदी विहार स्थित बजरंग नगर के तिलक नगर में क्षेत्रवासियों को नर्क जैसे माहौल में अपना जीवन यापन करना पड़ रहा है। क्षेत्र में सबसे ज्यादा समस्या यहाँ के खरंजे, नाली व लाइट को लेकर है। यहाँ के खरंजे ऊबड़ खाबड़ होने की वजह से खरंजे में बरसात का पानी भर जाता है, जिसके चलते क्षेत्र में मच्छरों का प्रकोप और ज्यादा बढ़ जाता है। वहीं क्षेत्र में पानी की निकासी के लिए अभी तक नगर निगम की ओर से कोई व्यवस्था नहीं कराई गई है। साथ ही नगर निगम की ओर से क्षेत्र में लगे विद्युत लट्ठों पर लाइट तक नहीं लगाई गई है, जिससे क्षेत्र में अंधेरा होने की वजह से यहाँ के क्षेत्रवासी ऊबड़ खाबड़ रास्तों पर आते जाते समय खरंजे पर गिर जाते हैं और उन्हें गंभीर चोटें भी आ जाती हैं। क्षेत्रीय निवासी राहुल गौतम ने बताया कि क्षेत्र में बरसात का पानी भरने से मच्छरों का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। खरंजा खराब होने की वजह से यहाँ के रहने वाले लोग, बच्चे आए दिन गिरते पड़ते रहते हैं, जिससे उन्हें गंभीर चोटें भी आ जाती हैं। इसको लेकर क्षेत्रवासी क्षेत्रीय पार्षद के पास गए, लेकिन पार्षद द्वारा क्षेत्रवासियों को केवल आश्वासन ही मिला।
जो हमारी कॉलोनियों में जो खरंजा नहीं है और नालियों की दिक्कत आ रही है, पानी भरा रहता है, मकानों में पानी जा रहा है और ये बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है।
कोने कोने के पे घर है हमारा।
सफाई सफाई कर्मचारी भी कम आते हैं यहाँ पे और नालियाँ बिल्कुल नहीं है, नालियाँ चौक पड़ी हुई हैं, न किसी लट्ठे पर लाइट है और न कोई ज़्यादा दिक्कत हो रही है यहाँ पे।
नालियाँ नहीं है बिल्कुल।
इसको लेके आपने किसी से शिकायत करी थी?
आप एक बार पहले गए थे तो सांसद पार्षद जी के यहाँ, तो एक कोई पार्षद जी कहता है कि हमारी उसमें नहीं आता, वार्ड में नहीं आता है, हमारे वार्ड में नहीं आता है।
क्या क्या समस्या है आपकी?
ये हमारी समस्या है नालियों की, सबसे मेन चीज़ नालियों की है। नालियों का निकास नहीं है पानी के लिए और अंधेरे के लिए दिक्कत होती है बच्चों बच्चों के लिए, रास्ते में आने जाने के लिए लाइटें नहीं है लट्ठों पर।
कोने पे मकानो मकानो हमारा फटो जा रहा सब
कुल मिला के आप, आपकी जो सम, आपकी जो समस्या है वो नाली खरंजा और लाइट को लेकर के है ना?
ना, हाँ, नाली खरंजा लाइट
और पानी टाइम ते आवत नहीं बढ़िया पानी नहीं
और जो सीवर लाइन पहले डाल चुके हैं उसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई है, न काम, आधा काम छोड़ के चले गए और कोई इसमें वो नहीं हुआ है। सबसे जगह जगह गड्ढा हुए रहे।
निकलने की सुविधा नहीं।
DG MAHARAJA news के लिए राजेश शर्मा की रिपोर्ट।